चलिए आगे बात करते हैं। सपोज मिस्टर ए ने गुड्स बेचे मिस्टर बी को और वैल्यू ऑफ गुड्स थी हंड्रेड और GST रेट है अट्ठारह परसेंट, तो हंड्रेड पे एटीन परसेंट से अट्ठारह रुपये, एक सौ अट्ठारह रुपये amount payable by consumer, yes और नो, जिसमें वैल्यू ऑफ गुड्स जो है that is rupees hundred will be kept by the seller, और जो GST अमाउंट है अट्ठारह रुपये का, it's a duty of supplier to deposit the amount to government. तो GST का अमाउंट सेलर की जेब में नहीं जाता है, वो उसे गवर्नमेंट को जमा करवाना होता है। ठीक है, तो एंड में कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि लेवी का मतलब होता है duty to collect and deposit, और ये किसके ऊपर होती है? सप्लायर पे। बर्डन क्या करता है? Inflate the amount payable by consumer. सौ रुपये का गुड था लेकिन आपको एक सौ अट्ठारह रुपये देने पड़े, तो it inflates the price या अमाउंट पेबल बाय कस्टमर, और बर्डन आता किसके ऊपर है? ये कंज्यूमर के ऊपर। ठीक है, अब देखिए टू वर्ड्स आपको बहुत अच्छे से समझने हैं। देखिए बेसिक चल रहा है, एकदम रिलैक्स होके पढ़ी, कुछ नहीं है GST के अंदर। मतलब आप लोग इनकम टैक्स पढ़ के आ रहे हैं ना, तो आपको मैं बता दूं उसकी सिर्फ बीस परसेंट मेहनत है GST में, इतना आसान है, कुछ है ही नहीं, फ्री के मार्क्स हैं। और आपको ये भी यहाँ बताना चाहूंगा कि आपका कम से कम अस्सी परसेंट पेपर प्रैक्टिकल होगा, फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट अगर थ्योरी होगी भी ना, तो उसमें से भी मान के चलो कि टेन परसेंट प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी होगी और टेन परसेंट प्योर थ्योरी होगी। तो ये बहुत आसान है, इसमें नंबर लाना हर किसी का जन्मसिद्ध अधिकार है। Intra state supply of goods, intra state, देखिए जब भी वर्ड इंट्रा आ जाए ना, इसका मतलब होता है विद इन। क्या? विद इन। इंट्रा स्टेट मतलब within the same state. Suppose कोई दिल्ली का डीलर है, उसने दिल्ली में ही गुड्स बेचे, कोई दिल्ली का डीलर है दिल्ली में ही गुड्स बेचे, या दिल्ली में कोई सर्विस प्रोवाइडर है वो दिल्ली में ही किसी को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, तो हम बोलेंगे कि वो intra state supply of goods कर रहा है या intra state supply of services कर रहा है। कोई राजस्थान का डीलर है वो राजस्थान में ही सर्विसेज दे रहा है या राजस्थान में ही गुड्स बेच रहा है, तो वो इंट्रा स्टेट है। तो इंट्रा स्टेट क्या होता है? Supply of goods within the same state. जब सेम स्टेट के अंदर सप्लाई ऑफ गुड्स होती है तो उस चीज को हम बोलते हैं इंट्रा स्टेट। कोई कर्नाटका का डीलर है, कर्नाटका में ही डील कर रहा है, वहीं पे गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, तो वो इंट्रा स्टेट होगा। इंटर स्टेट, इंटर स्टेट मतलब आउटसाइड, आउटसाइड स्टेट मतलब जब आप अपने गुड्स या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं अपने स्टेट से बाहर, let us take an example कि कोई राजस्थान का डीलर है, वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है वेस्ट बंगाल के अंदर, समझ में आई बात? या कोई सपोज दिल्ली का डीलर है और वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है जम्मू एंड कश्मीर में, तो आप आउटसाइड द स्टेट जब सप्लाई कर रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज, तो that will be called as supply of goods and services outside the state. अब जैसे बेटा हमारे वीडियो लेक्चर्स हैं and we are established in Delhi, तो दिल्ली में कोई खरीदता है हमारे वीडियो लेक्चर्स, जब आप परचेज करते हैं वहाँ स्टेट सिलेक्ट करने का ऑप्शन होता है, तो आप दिल्ली सिलेक्ट करते हैं उस समय, तो हम इंट्रा स्टेट कैटेगरी में आ जाते हैं। लेकिन जब कोई स्टूडेंट दिल्ली से बाहर हमारे लेक्चर्स परचेज करके देख रहा है तो फिर हम इंटर स्टेट कैटेगरी में आ जाते हैं। एक ही सप्लायर इंट्रा स्टेट सप्लाई भी कर सकता है और इंटर स्टेट सप्लाई भी कर सकता है, पर डिफरेंस इतना है कि इंट्रा स्टेट वर्ड जब यूज होगा इसका मतलब वो जिस स्टेट में है उसी स्टेट पे गुड्स सप्लाई कर रहा है, और इंटर स्टेट का मतलब क्या होगा कि वो अपनी टेरिटरी से बाहर जाकर, अपनी स्टेट की टेरिटरी से बाहर जाकर गुड्स एंड सर्विसेज सप्लाई कर रहा है। समझ में आई बात? श्योर। फटाफट इसको एक बार सारा का सारा नोट डाउन करिए फास्ट।